24 गंटों के अंदर युक्रेन युद पर ऐसे हालाद बन चुके हैं कि एक तरफ पुतिन है, दूसरी तरफ नेटो है और अब बीच में वर्ल्ड वॉर के साथ परमानू धमाके का खत्रा साता आने लगा है और इस वक्त युउरप में युक्रेन के बाद लंदन दुनिया के नक्षे पर वो जगा बन गई है जहां परमानू धमाके का सबसे बड़ा एपिसेंटर बनने का डर सताने लगा है नेटो खौफ में है क्योंकि आशंका है कि लंदन इस वक्त पुतिन का टार्गेट नंबर वन बन चुगा है अगर परमानू बम लंदन पर गिरा तो बिटेन की राजधानी का क्या हाल होगा लंदन के सेंटर में बम गिरने से तीन किलो मिटर बड़ा आग का गोला सब कुछ जला कर राक कर देगा रूस ने अगर लंदन पर मिसाइल दागी तो दावा किया गया है कि ये सिर्फ तीन मिनट के अंदर लंदन को दुनिया के नक्षे से मिटा देगी लंदन पर परमानू हमला हुआ तो बिटेन की संसद धूल में तबदील हो जाएगी यहां प्रधान मंत्री का निवास सब कुछ खत्म हो जाएगा बकिंगम पैलेस से लेकर लंदन का इतिहासिक पुल जब सब डह जाएगा इस हमले में चार लाक से ज्यादा लोग फॉरन मारे जाएगे जबकि नौ लाक की आबादी बुरी तरह जखमी हो जाएगी यानि उसके तीसरी डिगरी के जलने वाले जखम होंगे इन में से भी ज्यादातर लोगों की कुछ देर बाद मौत हो जाएगी लंदन पर सबसे बड़ा खत्रा क्यों अंडरा रहा है इसे समझने के लिए आपको युक्रेन ले चलते हैं युक्रेन के दूसरे सबसे बड़े शहर खारकीव में ये आग बता रही है कि पुतिन का गुस्सा पूरे युक्रेन को जलाना चाहता है यहां पुतिन के हमले के बाद रेस्क्यो आपरेशन जारी है एक-एक जान को बचाने की कोशिश शल रही है हमला इतना खतरनाक था कि जलनस्की के हाथ से युद्ध निकल चुका है ये बात बार-बार साबित हो रही है उनका एक-एक डिफेंस सिस्टम दम तोड़ता हुआ नजर आ रहा है जलनस्की का दावा है कि पुतिन ने 24 घंटों के अंदर 128 गाइड़ बं से तबाही मचाई है यानि हर घंटे पुतिन पांच से ज्यादा बं युक्रेन पर फोड़ रहे है और ये हमले ज्यादतर खारकीव, सूमे और डोनेस्क में किये जा रहे है इस हमले में 30 लोग जखमी हुए है जिन में से 3 बच्चे भी है बताया जा रहा है कि रूस का एक गाइड़ बं कारकीव के आस्मान को चीरते हुए इस बिल्डिंग पर आगिरा ये बात तो जेलन्सकी भी पूछ रहे हैं कि उन्हें किस बात की सजा दी जा रही है जबकि युद्ध से तबाही का मनजर रोज खौफनाक होता जा रहा है रूस और युक्रेन दोनों अब एक दूसरे की बहुमनजला इमारतों को टार्गेट कर रहे हैं युद बहुत ही भानक दोर में पहुच गया है लेकिन बॉर्डर के पार रूस में क्या हुआ है जिसने पुतिन को कड़े फैसले लेने पर मजबूर कर दिया है देखिए बेलगरत के ये वीडियो इन धमाकों ने जेलिंस्की का अजेंडा साफ कर दिया है रूस के अंदर ऐसे खतरनाक हमलों को देखकर पुतिन बहुत बेचैन है जबकि जेलिंस्की ने पुतिन को रोकने के लिए फिर से अपनी पुरानी डिमांड पेश की है इपर देलिंस्की की इस डिमांड का सबसे बड़ा जवाब वॉशंटन डीसी से नहीं बिटेन की विदेशमंदरी ने कहा है कि वो युकरेन को लंबी दूरी के मिसायल देने पर विचार कर रहा है यानि ऐसी मिसायल जो रूस के अंदर हमला कर सकती है आम नटेम प cleaner उक्रेटे सतथा वक्राइमे चार्व मिलिय को अब का लुविकना सव ओडोंगा बाफ उन्वी है आभने contractी स्प्साइब को वा क्ष üzerं के साथ मारेकर Scottish है भी हर उलना है मुनिस्ण ठाह प्रिलिय। व्हान वे थे नितिता श्रीख वाहरा श्राइज भी उस्ताइज को एक्टी टो डिजिए ञाम अखला में हमें तूंद कर सावा दो बजाती पूंद को इंक रहा बाने थे प्रॉषमा आप के पार प्रॉषमा को से इस दोड़ है। ब्रिटेन अब रूस के खिलाफ रिस्क लेना चाहता है वो ऐसा खत्रा मोल लेना चाहता है जिसका जवाब पुतिन ने देने का फैसला पहले से ही कर लिया है और वो इस फैसले का ऐलान दुनिया के सामने कर चुके हैं सवाल है कि क्या पुतिन अपनी सबसे खतरनाख मिसाइलों को लांच करेंगे? ये वो मिसाइल है जो इस वक्त पूरी तरह अक्टिव है रूस के लगातार हमलों के बीच जेलन्सकी की लाचारी, नेटों की मजबूरी और बाइडन की बेचैनी देखने लायक है पुतिन की धमकी का मतलब है 96 करोड लोगों पर वर्ल्ड वार का खत्रा पुतिन ने कहा दिया है युकरेन को लंबी दूरी के हत्यार दे कर अब नेटों रूस के खिलाफ सीधी लडाई लड़ना चाहता है रशीडियों कर सेजी लड़ना है पुत JEट ने बेण भी कहारतों कर नच्ती हैं, और जो बाई ल networks of वर शोषब रही लोगों लिल कषमे देखने कि één salष में आंकि आपधा कर लो DAVID येर वच्वेद कर देखने कर चंब कर दो में पहोई बारा पीम इतने इस style of रूस के लगातार हमलों के बीच जेलेंस्की की लाचारी, नेटो की मजबूरी और पुतिन पर लग रहे इल्जाम और नेटो पर बड़े हमले की तैयारी वाली बातें इन सब को समझाने के लिए आपको दिखाते हैं पुतिन का परमानू तैखाना जिसमें मोबाइल लॉंचर वाली सकिंदर मिसाइल है, जिसकी रेंज 500 किलोमीटर है, बहुत ही घातक मिसाइल है ये पंडुबी से दागी जाने वाली बुलावा मिसाइल, रेंज 8000 किलोमीटर से भी ज्यादा RS-36 Saturn, जिसे पुतिन का शैतान भी कहते हैं, रेंज सबसे ज्यादा, 16000 किलोमीटर RS-28 सरमत, इसकी रेंज 10,000 किलोमीटर से भी ज्यादा है पुतिन की सबसे बड़ी गेम चेंजर मिसाइल है RS-24 जंगल में चुपते हुए आगे बढ़ता हुआ ये ट्रक ही इसका लॉंचर है पुतिन कैई बार इसकी टेस्ट लॉंचिंग दिखा चुके है अब डर है कि उकरेन यूद के दोरान इसका असली प्राक्टिकल भी देखने को न मिल जाए पूरी दुन्या बस इसी डर से घवराई हुई है RS-24 यास की रेंज 11,000 किलोमीटर से भी ज्यादा है ये पुतिन की सबसे आधुनिक लैंड बेस्ट मिसाइल है वही पुरानी UR-100 स्टेलेटो अब भी भरोसे मन्द मिसाइल है रेंज 10,000 किलोमीटर से ज्यादा है ऐसे में सबसे बड़ा सवाल है कि अगर न्यूकलियर बंबाला हमला हुआ तो लंदन कैसे बचेगा गुद्दा बहुत बड़ा है वर्ल्ड वॉर का खत्रा है हाला कि जेलिंस्की को फिक्र अपने खारकीव की है सुमे की है और दोनेश्की है जब कि वो हुद अपनी कैपितल कीव में बैठे है कोजन तकी रосійський उदार, कोजन प्रोयब रосійського терору Як सьогодні, проти Харкова, проти нашої Сумщини, проти нашої Донеччини Все це доводить, що далекобійність має бути і має бути достатньою Ми очікуємо відповідних рішень परेदों, वीद स्पोलुचने हैं, बरितारी, फ्राणी, नीमेचिन, इताली उसी, хто मोज़े स्वाई रішूचीस्त्यु दोपमगते व परैतुंको जीत्यूप जेलंस्की की बातों को अभी दक, अमेरीका ने नजर अंदास किया है परमाणू बटन दबा और न्यूक्लियर हमला हुआ पुतिन के टार्गेट पर दुनिया के कौन-कौन से शहर होंगे न्यूयोर्क, पैरिस, वाशिंटन डीसी, लंदन, बरलिन, शिकागो, कैलिफोर्निया, लॉस आंजिलिस ये नाम इसलिए क्योंकि पुतिन की रेंज इन शेहरों तक है और अगर नेटो और अमेरिका ने उनके साथ न्यूक्लियर युद्ध शुरू किया तो पुतिन इन सभी शेहरों को धूल में मिला देंगे अगर इन शेहरों पर बम गिरा तो क्या होगा? पुतिन का घुसा जला कर राख कर देगा ये बात तो बाइडन भी जानते हैं फ्रांस के इमानियूल मैक्रो भी जानते हैं जर्मनी के उलाव शॉल्स भी जानते हैं और बिटेन के पी-म केर स्टार्मर भी पुतिन के घुस्से से वाकिफ है पुतिन की नुकलियर कमांड इस वक्त पूरी तरहां से आक्टिव है वो अपने तमाम खतरनाक नुकलियर हत्यारों और उनके डिलिवरी सिस्टम को पूरी तरहां पर रख चुके हैं पुतिन के मिसाल के टार्गेट पर नेटो का हर बड़ा शहर है और इस बात को समझना बहुत जरूरी है कि पुतिन की धमकी को हलके में लेने की गलती वर्ल्ड वार को दावत कही जाएगी इसलिए युद को लेकर पूरी दुनिया में जो अंगारे देखने को मिल रहे हैं उसमें युक्रेन का अंगारा घाजा से भी खतरनाक है क्योंकि इस जंग में बार-बार बताया जा रहा है कि रूश के परमाणू हत्यार लगातार अक्टिव बने हुए है